है लो गाइस आज के वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो मारा Samsung Galaxy A15 5G phone एज जो Samsung Galaxy A15 5G phone की settings पे जाकर जो मारे phone में screen saver settings हैं तो screen saver settings के जरी है आप कैसे always on display settings को set कैसे कर सकते हैं और कैसे screen saver के जरी है always on display settings को set कर पाएंगे Samsung Galaxy phone में तो आज हम बताने वाले हैं कि always on display settings को set कैसे कर सकते हैं और कैसे screen saver options के जरी always on display settings को set कर पाएंगे तो बताने वाले हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को like करें subscribe करें और साथ में bell icon दबाने ना भूलें तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि आइकन से शोर हैं तो आपको swipe करना है swipe करती है all icons open हो जाएंगे आपको जाने यहां से settings पर click करते ही phone की settings से अपन हो जाएं कुछ इस तरही से तो आप कैसे always on display settings को set कर सकते हैं Samsung Galaxy phone में तो simply आपके पास यह option आगया display का display पर जाका जो भी आप always on display settings को set करना चाहते हैं तो कर सकते हैं बस आपको यहां से screen saver settings पर जाना है और screen savers के जरीए always on display settings को set कर सकते हैं non options पर टाइप करते हैं तो आप always on display settings को off कर सकते हैं कोई भी screen saver animations log पर शो नहीं करेगा और आप यहां से color animations भी show कर सकते हैं और कुछ इस तरहीं से आपका color animations बगारा show करने लगता है और साथ महीं देख सकते हैं कि आप यहां से photo frame animations भी लगा सकते हैं यहां से gallery पर जाकर इसको allow कर देना है तो इस तरह से screen saver settings के जरी always on display settings को set कर सकते हैं Samsung Galaxy A15 5G phone में तो आपको वीडियोच लेए तर लाइक और सब्सक्राइब करें